Hello everyone, welcome to our youtube channel Jagesh Biology. Today we will going to discuss about chapter number 9 from class 10th, heredity and evolution. जैसा कि हम जानते हैं evolution का पोर्शन जो है वो कट गया है 2023 के जो पेपर आने वाला है, यानी 2022-23 सेशन में जो पेपर आने वाला है उसमें evolution कट गया है। हमें सिर्फ बात करनी है हेरिडिटी की, जिसके अंदर हमें पढ़ना है वेरिएशन के बारे में और mendel एक्सपेरिमेंट्स के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। ओके, स्टार्टिंग करते हैं चैप्टर की। जैसा कि चैप्टर का नाम है हेरिडिटी, तो हेरिडिटी क्या होता है इससे बात करते हैं। नॉर्मल अगर हम हेरिडिटी को डिफाइन करें तो heredity is it is a process of inheritance of character from parents to their offspring is called heredity. तो इसे डिफाइन करें तो हम इसे कुछ ऐसा लिख सकते हैं, the inheritance the inheritance of characters characters from the parents to their offspring is called heredity, is called heredity. Heredity की अगर बात करें तो हेरिडिटी डिपेंड करती है कुछ फैक्टर्स के ऊपर, और यहाँ ये जो ट्रांसफर ऑफ कैरेक्टर्स होते हैं they are transfer from the genetic material. और जेनेटिक मटेरियल हम कहें तो क्या होता है, जब आपसे पूछा जा सकता है कि जेनेटिक मटेरियल क्या होता है, तो हम बात करने वाले हैं जेनेटिक मटेरियल की। तो नॉर्मली जेनेटिक मटेरियल जो होता है वो होता है DNA, but it can be RNA, and RNA as a genetic material is found in viruses. यानी आरएनए भी आपको जेनेटिक मटेरियल देखने को मिल सकता है, बट ये सिर्फ वायरस के अंदर होता है, जबकि डीएनए जो होता है वो अदर और ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलता है, चाहे फिर वो प्लांट्स हो या फिर वो एनिमल्स हो। डीएनए की अगर बात करें तो डीएनए स्टैंड करता है डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड, जबकि आरएनए आपका स्टैंड करेगा राइबो न्यूक्लिक एसिड। आरएनए आपका स्टैंड करेगा राइबो न्यूक्लिक एसिड। अब डीएनए जो है हमारे पास, इस तरीके से अगर हम देखें कि हमारे पास ये एक डीएनए है और इस डीएनए का कुछ पार्ट जो होता है वो फंक्शनल होता है। सपोज करो मैं कह रहा हूं यहां से लेकर यहां तक का पार्ट हमारा डीएनए का क्या है, फंक्शनल पार्ट है। तो मैं इसे बोलूंगा फंक्शनल part of DNA. और ये फंक्शनल पार्ट ऑफ डीएनए जो आप यहाँ देख रहे हैं, फंक्शनल पार्ट ऑफ डीएनए जो आपको देखने को मिल रहा है, इसे हम कहते हैं called, what we called gene. इसे हम बोलते हैं जीन। और हर एक जीन के दो डिस्क्रीट यूनिट होती हैं। क्या होती है? डिस्क्रीट यूनिट होती है। Discrete unit of a gene is called, और इस discrete unit of a gene को हम बोलते हैं एलील। क्या बोलते हैं? एलील। अच्छा, इन सब चीज़ों के बारे में हमें जो सबसे पहले डिस्कस करते हैं तो हम डिस्कस करते हैं बाद में सबसे पहले किसकी, ये सारी जो ब्रांच अगर हम पढ़ें तो ये ब्रांच आती है जेनेटिक्स में। किस में आती है? जेनेटिक्स में। और ये जेनेटिक्स की जो ब्रांच है इसके हम फादर कहलाते हैं एक, तो फादर ऑफ जेनेटिक्स जो है जिनके बारे में हमें डिस्कस करना है इस चैप्टर के अंदर, और वो है Gregor John Mendel. Gregor John Mendel, और इन्हीं के एक्सपेरिमेंट को हमें स्टडी करना है। ग्रेगर जॉन मेंडल की अगर हम बात करें तो इन्होंने एक्सपेरिमेंट करा था जिन्हें हम बोलते हैं हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट। हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट, और इन्होंने ये काम करा था पी प्लांट पर। एमसीक्यूज वगैरह के अंदर आपसे पूछेंगे कि पी प्लांट का साइंटिफिक नेम क्या है, तो उसे हम बोलते हैं पाइसम सैटिवम। एक बात आपको हमेशा याद रखनी है, जब भी आप हैंड रिटन लिखते हैं नाम को, साइंटिफिक नेम को, तो you have to separately underline the words. आपको इन वर्ड्स को सेपरेटली अंडरलाइन करना पड़ेगा, इस बात को ध्यान रखना। तो पाइसम सटाइवम पर सटाइवम पर उन्होंने काम करा था। जब पाइसम सटाइवम पर उन्होंने काम करा तो इस पाइसम सटाइवम के अंदर उन्होंने टुक करा कितने करेक्टर्स को, उन्होंने लिए seven characters. He took seven characters during his experiment, and those seven characters are, first he took seed, और सीड के अंदर उन्होंने दो करेक्टर लिए, एक लिया इन्होंने कलर और दूसरी ली शेप। अब कलर और शेप को भी आपको याद रखना कि ये दो तरीके का होता है, एक होता है डोमिनेंट और एक होता है रिसेसिव। बात यह आती है कि डोमिनेंट और रिसेसिव ये वर्ड्स होते क्या है, ये हमें समझना है। तो डोमिनेंट वर्ड वो होता है जो अपने आप को एक्सप्रेस करेगा, सपोज करो कि दो जनरेशन है, दो जनरेशन की बात कर रहा हूँ कि पेरेंट्स से एक जीन जाता है जिसमें एक पेरेंट्स में जो एक पर्सन है वो लॉन्ग है और सेकंड पर्सन जो है वो शॉर्ट है या फिर ड्वार्फ है। तो लॉन्ग पर्सन की वजह से अगर जो एफ वन जनरेशन बनती है उस एफ वन जनरेशन में अगर बेबी बड़ा होता है तो वो करेक्टर आपका डोमिनेंट कहलाएगा क्योंकि वो डोमिनेंसी की वजह से बड़ा हुआ है। और जो करेक्टर आपका दिखाई नहीं दिया, जो हाइड हो जाता है, उस करेक्टर को हम बोलते हैं रिसेसिव। ठीक है, अभी आगे और डिस्कस करते हैं फिर इसे। तो यहाँ इन्होंने सीड कलर लिया जो आपको याद रखने, और सीड कलर में उन्होंने कौन कौन से लिए थे वो आपको याद रखने पड़ेंगे। तो इन्होंने डोमिनेंट कलर के लिए जो सीड कलर लिया था वो था आपका येलो, और रिसेसिव जो कलर था वो था ग्रीन। शेप की बात करी जाए, जो डोमिनेंट शेप थी वो थी राउंड, और रिसेसिव शेप की अगर बात करें तो वो थी रिंकल्ड। ऐसे ही इन्होंने टुक करा सेकंड करेक्टर और वो लिया इन्होंने पोड। जब इन्होंने पोड लिया तो पोड के अंदर भी इन्होंने दो चीजें देखी, एक देखा इन्होंने कलर और सेकंड चीज देखी इन्होंने शेप। इसके अंदर भी अगर हम ऑब्जर्व करें तो कलर के अंदर उन्होंने बताया कि अगर पोड का जो डोमिनेंट कलर होता है वो होता है ग्रीन और रिसेसिव कलर जो होता है वो होता है येलो। शेप की अगर बात करें तो शेप उन्होंने कहा कि ये होगी प्लेन और ये होगी आपकी कॉन्स्ट्रिक्टेड। कभी कभी इसे प्लेन को हम sometimes we call it inflated, inflated. Okay, तो हमारे पास फोर करेक्टर्स हो गए, one two three four, one two three four, और मैंने बताया he took how many characters, seven. तो थर्ड चीज लेते, थर्ड पार्ट पर उन्होंने लिया फ्लावर, और फ्लावर के अंदर उन्होंने लिया, एक लिया फ्लावर का कलर और सेकंड चीज ली उन्होंने फ्लावर की पोजीशन। तो कलर के अंदर अगर हम बात करें तो कलर में उन्होंने लिया कि फ्लावर का जो कलर होता है, जो डोमिनेंट कलर होता है वो होता है वायलेट, और जो रिसेसिव कलर होता है वो होता है वाइट। ओके, और पोजीशन की बात करें तो एक पोजीशन जो डोमिनेंट थी वो थी एक्सियल, और जो रिसेसिव पोजीशन थी वो थी terminal. Clear? And seventh character जो इन्होंने लिया यहाँ पे fourth, sorry fifth, and this one is six. Now we are discuss about seventh character, और सेवंथ करेक्टर ने लिया था प्लांट की हाइट। और प्लांट हाइट के लिए उन्होंने जो दो कंडीशन बताई थी, उन्होंने कहा दो कंडीशन रहेंगी आपकी रिसेसिव और डोमिनेंट के रेस्पेक्ट में। तो जो डोमिनेंट करेक्टर था वो था टॉल, और जो रिसेसिव करेक्टर था वो था ड्वार्फ। क्लियर? ये चीजें यहाँ पे इन्होंने डिस्कस करी थी। इसके बाद इन्होंने करेक्टर मतलब क्रॉस कराई, दो करेक्टर्स को लेकर इन्होंने क्रॉस कराई, और उस क्रॉस को इन्होंने कुछ इस तरीके से कहा कि जब भी हम क्रॉस कराएंगे तो कुछ रूल्स इन्होंने बना दिए जो आपको याद रखने हैं। ठीक है, जो इनके क्रॉस के रूल्स थे, इन क्रॉस के रूल्स में इन्होंने बताया कि वन जीन को डिनोट करने के लिए डिनोट करने के लिए हम वन अल्फाबेट का इस्तेमाल करेंगे, वन अल्फाबेट का इस्तेमाल करेंगे। और इस अल्फाबेट में एक अल्फाबेट आपका कैपिटल लेटर में होगा, जबकि दूसरा अल्फाबेट आपका स्मॉल लेटर में होगा। और इस कैपिटल लेटर से जो हम लिखेंगे वो हम डोमिनेंट पार्ट को लिखेंगे और स्मॉल लेटर से हम रिसेसिव वाले पार्ट को लिखेंगे। क्लियर? इससे हम क्या लिखेंगे, एक रिसेसिव वाला पार्ट लिखेंगे। सपोज करो फॉर एग्जांपल, हम सपोज करो कि हम ले रहे हैं टॉल और ड्वार्फ प्लांट के बारे में। तो टॉल के लिए अगर मैं टी लेता हूं तो ड्वार्फ जो उसका अपोजिट रिसेसिव करेक्टर है उसके के लिए सेम लेटर रहेगा, लेकिन वो क्या हो जाएगा, स्मॉल हो जाएगा, स्मॉल टी। ऐसा जरूरी नहीं है कि टॉल के रेस्पेक्ट में ही मैं टी लिख रहा हूं, आप इसे कुछ भी ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं इसे एम लेता हूं तो ये वाला हो जाएगा स्मॉल एम, अगर मैं इसे वाई लेता हूं तो ये हो जाएगा स्मॉल वाई। बात समझ में आ रही है? अगर मैं इसे जेड ले लूं तो ये हो जाएगा स्मॉल जेड। तो ये इनका तरीका था। उन्होंने कहा था कि जब भी हम रूल्स लेंगे तो हम एक अल्फाबेट यूज करेंगे, उस अल्फाबेट में डोमिनेंट लेटर को दिखाया जाएगा कैपिटल लेटर से और रिसेसिव लेटर को दिखाया जाएगा स्मॉल लेटर से, स्मॉल अल्फाबेट से, और अल्फाबेट सेम होना चाहिए। इस बेस पर उन्होंने कहा क्रॉस करी और उन क्रॉस के अंदर उन्होंने कहा कि या तो हम एक टाइम पे एक जीन स्टडी कर सकते हैं, या फिर आप दो पढ़ सकते हैं, या तीन कर सकते हैं, और इस तरीके से इन्होंने क्रॉस के नेम दे दिए। फॉर एग्जाम्पल अगर हम एक टाइम पर एक जीन को स्टडी करते हैं तो उससे हम बोलेंगे मोनो हाइब्रिड क्रॉस, और अगर हम एक टाइम पर दो जीन को स्टडी बोलते हैं तो उसे बोलते हैं डाई हाइब्रिड क्रॉस। इसी तरीके से ट्राई हाइब्रिड क्रॉस वगैरह भी होती है, लेकिन वो हमारे टेंथ स्टैंडर्ड या ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक पूछी नहीं जाती, वो स्पेसिफिकली यूजी लेवल्स पर होती हैं, यानी अंडर ग्रेजुएट लेवल पर पढ़ाई जाती है। चलिए तो डिस्कस करते हैं सबसे पहले मोनो हाइब्रिड क्रॉस के बारे में कि मोनो हाइब्रिड क्रॉस क्या होती है। ओके, तो मोनो हाइब्रिड क्रॉस, अब मोनो हाइब्रिड क्रॉस के रेस्पेक्ट में अगर तो मैंने जैसा बताया कि यहां पर हम करेंगे study of a single gene, study of a single gene. For example यहां हम लेते हैं प्लांट हाइट और प्लांट हाइट के लिए स्टडी करते हैं। प्लांट हाइट के रेस्पेक्ट में अगर हम स्टडी करें तो सपोज करो प्लांट हाइट के लिए बुक के अकॉर्डिंग अगर हम जाएं, अगर आप एनसीईआरटी देखते हैं तो यहाँ मैं टी ले रहा हूं, जिससे मैं टी से कैपिटल टी से रिप्रेजेंट कर रहा हूं टॉल को और स्मॉल टी से रिप्रेजेंट कर रहा हूं रिसेसिव करेक्टर को, ड्वार्फ कंडीशन को। अब यहां पर दो बात आपको रखनी है, एक होते हैं प्योर और दूसरा होता है हाइब्रिड। प्योर जब होता है जब आपके दोनों लेटर सेम हो, for example capital R capital R, small R small R, तो ये प्योर कंडीशन कहलाती है। लेकिन अगर लेटर ऐसे हो कि उसमें कैपिटल लेटर भी है और स्मॉल लेटर भी है, तो इस टाइप की कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, हाइब्रिड। क्या बोलेंगे, हाइब्रिड। तो ये कंडीशन आपकी कहलाएगी हाइब्रिड। क्लियर? तो इस तरीके से आपको यहां पर क्रॉस ड्रॉ करनी है कि ये क्रॉस किस तरीके से बनाई जाती है। तो सबसे पहले क्रॉस बनाने का तरीका क्या है कि सबसे पहले आप लिखेंगे पेरेंट, और उस पेरेंट के अंदर लिख लें कि आप एक साइड आपका रहेगा प्योर टॉल, जो कि टॉल को रिप्रेजेंट कर रहा था, और एक साइड रहेगा आपके पास प्योर ड्वार्फ। अब प्योर टॉल हमने कहा तो हमारे पास हो जाएगा कैपिटल टी कैपिटल टी, और प्योर ड्वार्फ के लिए हो जाएगा small T small T. Clear? अब कैपिटल टी स्मॉल टी के बाद आपको बनाने होते हैं गैमेट। याद रखेंगे गैमेट जब भी बनते हैं तो गैमेट दो में से एक आता है, यानी यहां पर आ जाएगा हमारे पास एक इस तरीके से, या फिर आप एक इस तरीके से बना सकते हैं, यानी दोनों सेपरेट करके एक एक गैमेट बनता है, दो में से एक आता है। ऐसे यहां पर आपके हुआ टी टी, और इन दोनों को जब हम क्रॉस कराते हैं तो ये कंडीशन होती है क्रॉस पॉलिनेशन। जब हम खुद कराते हैं तो ये होती है क्रॉस पॉलिनेशन, और यहां पर आती है एफ वन जनरेशन। क्या आएगा यहां पर, एफ वन जनरेशन। इस एफ को हम यहां पर बोलते हैं फिलायल, पर यह आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, तो इसलिए कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं है। आप नॉर्मल याद रखिए एफ वन जनरेशन। और if F generation, F one generation में एक गैमेट यहां से आएगा, मतलब एक गैमेट आपका जो फर्स्ट पार्ट है, समझा देता हूं मैं, एक गैमेट आपका यहां से आएगा और एक गैमेट यहां से आएगा। तो एक गैमेट जब यहां से आएगा तो कैपिटल टी, और एक गैमेट यहां से आया तो स्मॉल टी। अब आप देख रहे हैं इसमें एक कैपिटल लेटर और एक स्मॉल लेटर है, तो ये कंडीशन होगी हाइब्रिड की, तो इसे बोलेंगे हाइब्रिड। लेकिन हाइब्रिड कैसा, टॉल या ड्वार्फ? तो अगर इसमें एक भी लेटर कैपिटल आ जाता है तो वही कंडीशन बन जाती है, और हम जानते हैं कैपिटल लेटर के लिए क्या था, टॉल कंडीशन थी, तो ये होगा हाइब्रिड टॉल। इस तरीके से आपकी बनेगी F one generation. Now we have to find F two generation. F two generation की अगर हम बात करें तो एफ टू जनरेशन में क्या होता है, एफ टू जनरेशन, तो एफ टू जनरेशन में क्या होता है कि जो हमारे एफ वन जनरेशन आया था, जैसे कि कैपिटल टी स्मॉल टी, इसको हम क्रॉस कराते हैं सेम इसी से ही कैपिटल टी स्मॉल टी से, और ये कंडीशन आपकी कहलाती है सेल्फ पॉलिनेशन, और sometime we call it selfing. क्या बोलते हैं? सेल्फिंग। और इन दोनों क्रॉस कराया था। अब इन दोनों क्रॉस कैसे कराएंगे देखिए, एक है आपके पास कैपिटल टी और एक है आपके पास स्मॉल टी। इस वाले से इसको अगर देखिए तो कैपिटल टी और स्मॉल टी, ये आया आपका इस वाले से, दोनों इन दोनों को सेपरेट कर दिया। अब फर्स्ट वाले का दूसरा कलर ले लेता हूं मैं, फर्स्ट वाले का फर्स्ट वाले के साथ एंड इसी फर्स्ट वाले का सेकंड वाले के साथ। क्लियर? सेकंड वाले के साथ। इन द सेम सेंस दूसरे वाले में करके देखते हैं। अब इस वाले से इस वाले के साथ और फिर इस वाले से इस वाले के साथ। क्लियर? इस तरीके से हम बनाएंगे, इस तरीके से आप ड्रॉ करेंगे। अब आपको लिखना कैसे है ये सोचना है, तो लिखेंगे कैसे? देखो ये कैपिटल टी, सबसे पहला जो आपका ये कैपिटल टी है, ये क्रॉस, ये क्रॉस आपका किसके साथ कर रहा है? इस वाले के साथ, तो कैपिटल टी कैपिटल टी। फिर ये कैपिटल टी आपका जा रहा है इस स्मॉल टी के साथ, तो एक सका आया कैपिटल टी और इधर से आया आपके पास स्मॉल टी। इसको अगर आप ऑब्जर्व करें तो स्मॉल टी और इधर है कैपिटल टी, तो याद आपको ये रखना है कि ऑलवेज कैपिटल लेटर पहले आता है और स्मॉल लेटर बाद में, तो कैपिटल टी स्मॉल टी, और अगली कंडीशन में जाए तो दोनों आपके पास स्मॉल है, स्मॉल टी स्मॉल टी। इतना करने के बाद you have to find ratio, you have to find ratio. अब आपको यहां पर रेशियो फाइंड करना है। अब रेशियो के रेस्पेक्ट में बात करेंगे, दो टाइप का रेशियो होता है, एक होता है फिनोटाइप जो कि करेक्टर्स को बाहर से देख के पता चलता है, और एक होता है जीनोटाइप जिसमें हम जीन्स को स्टडी करते हैं। अब फिनोटाइप रेशियो आपको बाहर के देख के पता चलता है, जैसे कि आप अगर प्लांट को देखो तो आप ये कहोगे या तो प्लांट होगा टॉल या फिर प्लांट होगा ड्वार्फ। और ऐसी कंडीशन के लिए आप रेशियो अगर लिखते हैं तो अगर देखो यहां पर कैपिटल टी है एक, यहां कैपिटल टी है दो, यहां कैपिटल टी है तीन और कहीं नहीं है, तो यहां पर तीन हो जाएंगे टॉल और यहां पर देखो आप स्मॉल टी है तो यहां हो जाएगा ड्वार्फ। याद रखना यहां पर भी स्मॉल टी है, बट इन चीजों को हम नहीं काउंट करते। अगर एक भी कैपिटल लेटर आ जाए, एक भी कैपिटल लेटर आ जाए तो करेक्टर कैपिटल लेटर वाला हो जाता है। अगर जीनोटाइप लिखना है तो जीनोटाइप में आपको जीन्स लिखनी है। एक सेट आपको कंप्लीट मिल रहा है कैपिटल टी कैपिटल टी का, कैपिटल टी कैपिटल टी। दूसरा सेट मिल रहा है आपको कैपिटल टी स्मॉल टी का, कैपिटल टी स्मॉल टी, और सबसे लास्ट जो सेट आपको मिला है वो है स्मॉल टी स्मॉल टी। तो कैपिटल टी कैपिटल टी के रेस्पेक्ट में अगर मैं बात करूं, जैसे इसके रेस्पेक्ट में अगर मैं बात करूं तो मेरे पास ये एक है और कहीं देखने को नहीं मिलेगा, तो इसकी वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी वन। इसको देखो, अगर आप, अगर आप इस वाले को देखते हैं, इसको, इसको, तो ये हमारे दो हैं, इसलिए इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी टू। और अगर आप स्मॉल टी देखें तो ये हमारे पास है एक, इसलिए रेशो हो जाएगा one ratio two ratio one. I hope आपको समझ में आ गया होगा। एक बार इस वीडियो को दोबारा रिवाइज कर लेना अगर आपको ना समझ में आया तो। चलिए अगले आगे चलते हैं और अब हमें बात करनी है डाई हाइब्रिड क्रॉस की।
सेकंड थिंग जो है वो हमें डिस्कस करनी है और वो है डाई हाइब्रिड क्रॉस। जहां पे मैंने बताया था हम यहां करेंगे study of two genes at a time, एक टाइम पर दो जीन्स को स्टडी करेंगे। यहाँ चलो हम एग्जांपल लेके चलते हैं। जैसे मैंने ले रहा हूं यहाँ पर सीड, येलो सीड और ग्रीन सीड, और एक ले रहा हूं शेप ले लेता हूं round seed and wrinkled seed. अब इनके लिए आप नेम इंडिकेट कर लेते हैं। सपोज करो येलो के लिए मैं ले रहा हूं कैपिटल वाई, ग्रीन के लिए ले रहा हूं स्मॉल वाई, राउंड के लिए ले रहा हूं मैं कैपिटल आर, और रिंकल्ड को दिखाने के लिए हम यूज करेंगे सेम लेटर का स्मॉल लेटर जो कि होगा small R. Clear? First we have to write parents. Parents parents में मैंने बताया आपको दोनों की दोनों जीन एक साथ लिखनी होती है। जैसे मैं वाई और आर लिखूं तो डोमिनेंट करेक्टर एक साइड रहेंगे, तो इसे हम कुछ इस तरीके से लिखेंगे, कैपिटल आर, कैपिटल आर और कैपिटल वाई, कैपिटल वाई, क्योंकि ये डोमिनेंट है और ये भी डोमिनेंट है। एक साइड हम रिसेसिव वाले लिखेंगे तो small R, small R, small Y, small Y. ठीक है, तो ये आपका एक कंडीशन होगी और ये आपकी दूसरी कंडीशन होगी। क्लियर? अब ये अगर आप देखो तो मैंने कहा डोमिनेंट अगर नेम सेम रहते तो इसको हम किस तरीके से लिखते हैं, हम लिखते हैं इसे प्योर। तो ये सीड हो जाएगा आपके पास प्योर, आर से क्या होगा राउंड, और वाई से क्या था येलो, यानी प्योर राउंड येलो सीड। और ये कैसा होगा दूसरे वाला, यहां पर भी दोनों लेटर सेम है, तो प्योर स्मॉल आर के लिए वर्ड यूज करा गया है रिंकल्ड, और स्मॉल वाई से हमने यूज करा है ग्रीन, तो स्मॉल रिंकल्ड ग्रीन सीड होगा ये। क्लियर? उसके बाद जैसे ही आप चलते हैं तो पेरेंट्स से आगे अगर आप मूव करते हैं तो फिर हमें लिखने होते हैं गैमिट। और गैमिट अगर देखें तो इस वाले पोर्शन से एक आएगा जो हम लिखेंगे आर, और इससे एक आएगा वाई। ऐसे ही इस वाले सेगमेंट में आएगा स्मॉल आर और इस वाले सेकंड में आएगा स्मॉल वाई, और इन दोनों को अब हम क्रॉस पॉलिनेट कर देंगे। जैसे इनके बीच में क्रॉस पॉलिनेशन होगा, ये क्या देंगे हमें, एक आएगा इधर से कैपिटल आर आया और इधर से आएगा ये स्मॉल आर, इधर से आएगा कैपिटल वाई और इधर से आएगा स्मॉल वाई, और इस तरीके से ये रहेगी आपकी एफ वन जनरेशन। इसे हम क्या बोलेंगे, ये रहेगी आपकी एफ वन जनरेशन। क्लियर? उसके बाद इस एफ वन जनरेशन के बाद आपको इसमें कराना है क्रॉस, और यहां पर मैंने बताया था इस मेथड को हम बोलते हैं सेल्फिंग, जिस, जिसमें हम इसको इसी के साथ क्रॉस कराएंगे। ठीक है, इसका जो क्रॉस होगा वो इसी के साथ होगा। और इस सेल्फिंग के अलावा कभी-कभी वी कॉल्ड इट, मैंने बताया कि इसे हम और क्या बोलते हैं, सेल्फ पॉलिनेशन। क्लियर? अब इसके हमें टेबल ड्रॉ करने हैं, तो उससे पहले हमें इसके गैमेट बनाने चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि गैमेट किस तरीके से बनाए जाते हैं इस कंडीशन में, क्योंकि सबसे ज़्यादा दिक्कत यही होती है गैमेट फॉर्मेशन। तो गैमेट फॉर्मेशन बनाना बड़ा वैसे ईजी है। Capital R small R capital Y small Y हमारे पास है ही, ये हमारे पास था, और इससे हमें गैमेट ड्रॉ करने हैं। तो इसका मेथड क्या है कि सबसे पहली जीन को आप पहले से क्रॉस कराइए, तो हमारे पास आता है कैपिटल आर कैपिटल वाई। उसके बाद इस वाले को ही आप उससे अगले वाले से कराइए, तो हमारे पास आएगा, क्या आएगा, capital R and then small Y. उसके बाद फिर इस स्मॉल आर को इस कैपिटल वाई से कराइए, तो क्या ना लिखेंगे हम, हम लिखेंगे small R and then capital Y. और फाइनल एक कंडीशन हमारे पास बचती है, और उसमें हमें क्या करना है, इस वाले स्मॉल आर को अब इससे कराना है लास्ट वाले से, क्योंकि इससे, इस वाले से तो हम करा चुके, अब हमें इससे कराना है। तो ये हो जाएगा स्मॉल आर स्मॉल वाई। तो ये रहेंगे आपके चार गैमेट, और इन गैमेट को आपको यूज करना है क्रॉस कराने में, जिसे हम बोलते हैं पनेट स्क्वायर। अब इसको एक वन साइड रखना है, जैसे कि आपको मैं बताऊं कि एक साइड आप इसे रखेंगे और इसी को ही आप दूसरी साइड रखेंगे, और फिर उसके बाद आप यहाँ पे इस तरीके से टेबल ड्रॉ करेंगे कि कैसे बनती है। चलिए बनाते हैं इस टेबल को कि ये किस तरीके से आपकी ड्रॉ होती है। ओके, इस टेबल को अगर हम बनाएं तो देखो कैसे देखने को मिलेगी। मैंने बताया था capital R capital Y capital R small Y small R capital Y small R small Y. यहां पर भी कैपिटल आर कैपिटल बिल्कुल सेम रखने हैं आपको, जो आपने इस साइड रखे हैं वही आपको इधर भी रखने हैं। तो capital R small Y small R capital Y small R small Y. अब आपको क्या करना है, यहां पर इस तरीके से टेबल ड्रॉ करनी है। इजी वे है, इस तरीके से हम टेबल ड्रॉ कर लेते हैं। चलिए ये लाइंस हमने बना ली है, कॉलम हमने बना ली है, ये वर्टिकल कॉलम्स हमने ड्रॉ कर ली है। अब बना लेते हैं रोज।
चलिए हमने रोज भी बना लिए हैं। ओके, मोस्टली कंडीशन में ये आपको याद रखना है, जहां मैंने ये एरोज बनाए इसे मिटा देते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें मेल और फीमेल को रिप्रेजेंट करना होता है, जिसके लिए हम एक साइड मेल का साइन बना देंगे जो कि कुछ ऐसा होता है, और एक साइड फीमेल का जिसमें आप एक सर्कल बनाए और उसके नीचे एक प्लस का साइन लगा दें, ये होता है साइन फीमेल का। जैसे आप याद रखना, मैं यहाँ लिख देता हूँ, ये एरो करके साइन जो होता है ये होता है मेल का, और एक सर्कल के नीचे अगर प्लस लगा हुआ है तो इस साइन को हम बोलते हैं फीमेल के लिए रिप्रेजेंट करा जाता है। कई जगह आपने देखा भी होगा। अब चलिए फिलअप करते हैं इस टेबल को कि ये एफ टू जनरेशन जो है इसे हम किस तरीके से फिलअप करते हैं। तो इसका सिंपल सा मेथड ये है, जब एक आपका इधर से आएगा और एक इधर से आएगा, इस ब्लॉक को, इस वाले ब्लॉक को फिल करने के लिए आपको एक ऊपर से लेना, एक इसने, और हमेशा ये बात याद रखनी है कि कैपिटल लेटर पहले आता है और स्मॉल लेटर बाद में, और एक बार में एक जीन लेंगे। जैसे कि मैं यहाँ से आर लूंगा और यहाँ से आर, तो मेरी रिक्वायर क्या होगा, आर आर, और यहाँ से लूंगा Y Y Y Y. I hope समझ में आ गया होगा। फिर से फिलअप करते हैं, अगले वाले पे दोबारा आएंगे तो यहाँ से इससे ये सामने जाएगा तो यहाँ पे से आएगा कैपिटल आर और ऊपर से आएगा कैपिटल आर, इधर से जाएगा कैपिटल वाई और ऊपर से आएगा स्मॉल वाई। इस तरीके से इस पूरे को आपको फिलअप करना है। अगला देखिए, capital R small R capital Y capital Y. सबसे लास्ट में देखिए इधर से आया आपके पास ये कैपिटल आर, ऊपर से आएगा स्मॉल आर, दोनों एक कैपिटल वाई है और then small Y, always capital Y पहले आएगा। और इस तरीके से आपको पूरा इसे फिलअप कर लेना है। तो अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि ये किस तरीके से फिलअप होता है। क्लियर? मैं भी इसे फिलअप कर देता हूँ और फिर इसे समझते हैं कि इसका रेशियो कैसे निकाला जाता है, जो नेक्स्ट टास्क है। तो जिस तरीके से हमने वहाँ पर मोनोहाइब्रिड क्रॉस के अंदर रेशियो निकाला था, ऐसे ही रेशियो आपको यहाँ पर भी निकालना है, फिनोटाइप का भी और जीनोटाइप का भी। But most of the cases के अंदर ये देखा है, टेंथ क्लास के स्टैंडर्ड पर सिर्फ फिनोटाइप रेशियो पूछते हैं, वो जीनोटाइप रेशियो नहीं पूछते हैं। लेकिन हम इस वीडियो के अंदर उसे भी याद करेंगे ताकि इन केस अगर वो आता है या कोई पूछता है तो हम उसे बता सकें कि जीनोटाइप रेशियो क्या होता है। आई होप आप समझ पा रहे हो। जल्दी मैं इसकी एमसीक्यूज वगैरह की वीडियो भी अपडेट मतलब यूट्यूब पर अपने चैनल पर डालूंगा, तो उस वक्त आप उसमें देखना कि किस तरीके से एमसीक्यूज़ को टैकल करा जाता है जितने भी प्रीवियस ईयर में आए हैं। मैं कोशिश करूंगा कि लगभग 50 एमसीक्यूज़ के आसपास पर चैप्टर रख सकूं और आसानी से समझ सके, ताकि हमारे से किसी भी हमसे किसी भी टाइप का एमसीक्यू छूटे ना। चलो इसे मैं फिलअप कर देता हूँ, R R capital Y capital Y R R capital Y small Y. तो मैंने ये फिलअप कर दिया है। अब आपको यहाँ पर लिखना है, सबसे पहले बात करते हैं हम फिनोटाइप रेशियो की।
फिनोटाइप रेशो, फिनोटाइप रेशो। और इस फिनोटाइप रेशो को अगर आप लें तो फिनोटाइप रेशो के अंदर आपको वो फिनोटाइप लिखने हैं जो आपको ये गैमेट मिलते हैं। जैसे कि मैंने ये साइड में जो ये लिखे हैं, ये एक दो तीन चार, यही आपका फिनोटाइप हुआ। तो पहला अगर देखो तो कैपिटल आर कैपिटल वाई है, और कैपिटल आर जो था वो किस लिए था, वो था आपका राउंड के लिए। तो हम इसे कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे। अगर वो राउंड के लिए था तो मैंने कहा आपके पास आया राउंड, और कैपिटल वाई था येलो के लिए, यानी ये है राउंड येलो सीड। उसके बाद रेशो का शाइन। उसके बाद सेकंड हम देखते हैं, सेकंड है हमारे पास capital R small Y. Capital R होता है राउंड और स्मॉल वाई था ग्रीन। फिर उसके बाद है हमारे पास small R capital Y, small R होता है आपका रिंकल्ड और कैपिटल वाई होगा येलो। और फाइनल स्टेट में देखें तो हमारे पास है रिंकल्ड एंड देन ग्रीन। ये आपको ऑब्जर्व करने। अब ऑब्जर्व कैसे करेंगे तो सिर्फ आपको फर्स्ट लेटर देखना है हर किसी का, हर एक सेट का पहला पहला लेटर देखना है। जैसे इसमें अगर मैं देखना चाहता हूं तो मैं कैसे देखूंगा, इसका सिर्फ फर्स्ट लेटर देख के मैं मालूम कर लूंगा कि वो आपका जो जीन है वो डोमिनेंट कंडीशन में है या रिसेसिव कंडीशन में है। कैपिटल लेटर है तो डेफिनेटली डोमिनेंट होगा, उसी तरीके से हम उसका नाम लिखेंगे, और अगर स्मॉल लेटर्स है तो यानी कि वो रिसेसिव कंडीशन होगी। चलिए इसे फिलअप करते हैं। आप देखें हमारे पास है राउंड येलो, यानी यहाँ पर होना चाहिए इसके लिए आर और इसके लिए होना चाहिए वाई पहले लेटर में। तो ऐसा हम देखते हैं कितनी जगह हमें देखने को मिलता है। Let me change my pen colour, okay start. तो capital R capital Y capital R capital Y capital R capital Y capital R capital Y. इसमें देखिए कैपिटल आर कैपिटल वाई इसमें नहीं है, यहाँ पर कैपिटल आर है बट ये स्मॉल वाई है। तो कैपिटल आर कैपिटल वाई यहाँ नहीं है, कैपिटल आर कैपिटल वाई इसके नीचे देखिए कि दिख रहा है कैपिटल आर कैपिटल वाई, और इसमें भी दिख रहा है कैपिटल आर कैपिटल वाई। इसके अलावा मुझे कहीं पर भी कैपिटल आर और कैपिटल वाई देखने को नहीं मिल रहा है एक साथ। अब इन्हें आप काउंट कर लीजिए, one two three four five six seven eight and nine, यानी राउंड एंड येलो सीड हमारे पास कितने आ गए, नाइन। उसके बाद हमें फाइंड करना है राउंड एंड ग्रीन। आप जानते हैं राउंड के लिए हम लेंगे कैपिटल आर और ग्रीन के लिए हम लेंगे स्मॉल लेटर जो कि है वाई, स्मॉल वाई। तो कैपिटल आर, इसे मैं चेंज कर देता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, ये इस कलर से लेते हैं, कैपिटल आर स्मॉल वाई, यही हमें लेना है, कैपिटल आर स्मॉल वाई और कैपिटल आर स्मॉल वाई। इसके अलावा मुझे कहीं नहीं दिख रहा कैपिटल आर, तो ये है हमारे पास तीन, कितने हैं, तीन। इसके बाद अगला रेशो आता है रिंकल्ड एंड येलो। रिंकल्ड के लिए होगा आपके पास स्मॉल आर और होगा वाई के लिए, येलो के लिए होगा कैपिटल वाई। तो आप ये देख रहे हैं small R capital Y, small R capital Y, small R capital Y, तो तीन हमारे पास ये भी है। और सबसे लास्ट में एक बचता है वो है आपके पास wrinkled and green. It means phenotype ratio जो होता है वो होता है nine ratio three ratio three ratio one. इसके बाद अगर आपसे पूछता है, वो बहुत चूंकि मैंने कहा कि कभी नहीं पूछा जाता, बट फिर भी हमें याद रखना है, और वो है आपके पास जीनोटाइप रेशो, जो कभी पूरा लिखने को नहीं आता, तो सिर्फ आपको उसकी वैल्यू याद रखनी है और उसको मेरे हिसाब से एक ट्रिक के थ्रू याद रखते हैं हम, और वो है बारह बारह चार इक्कीस इक्कीस, और इनके बीच में आप लगा दीजिए रेशो का साइन। बस इतना आपको याद रखना है। ये होता है genotype ratio of the dihybrid cross. I hope आपने ये बात समझ ली होगी। इजी सा कॉन्सेप्ट है, दो से तीन बार अगर आप इसे करेंगे तो डेफिनेटली आपको ये लर्न हो जाएगा और ये चेंज होके नहीं आता, सेम एज इट इज आता है। ओके, अब लास्ट टॉपिक जो आपके इस बार 2023 के अंदर आ रहा है, जो सिलेबस के अंदर है और बाकी तो evolution पूरा कट गया है, वो है sex determination in human being. Sex determination in human being एक इजी सा टॉपिक है और बहुत ही आसान है, इसको आपको याद रखना है। इसमें कोई ज़्यादा टास्क वाली बात है नहीं। सबसे पहले हम यहाँ याद रखेंगे कि ह्यूमन के अंदर आपसे पूछेंगे कि कितने नंबर ऑफ क्रोमोसोम पाए जाते हैं, तो ह्यूमन के क्रोमोसोम कितने आते हैं, तो उसको समझने के लिए पहले आप ये समझ लो कि सेल जो होती है वो दो टाइप से बटी होती है, एक होती है हैप्लॉइड और एक होती है डिप्लॉइड। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है? हैप्लॉइड में जो क्रोमोसोम नंबर होंगे वो सिंगल सेट होगा। कैसा होगा? सिंगल सेट होगा। Let me correct it. तो ये जो हैप्लॉइड होगा वो आपका कैसा होगा? सिंगल सेट होगा। जबकि डिप्लॉइड की अगर बात करी जाए तो उसमें क्रोमोसोम जो होते हैं वो पेयर्स में पाए जाते हैं। किसमें पाए जाते हैं? पेयर्स में। इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं कि अगर कोई डिप्लॉइड सेल है तो उसे रिप्रेजेंट करेंगे बाय टू एन, और हैप्लॉइड सेल को हम रिप्रेजेंट करते हैं बाय एन। इस तरीके से आपको याद रखना है। तो डिप्लॉइड सेल, जैसे हमारी बॉडी की कोई भी सेल है वो सारी सेल डिप्लॉइड होती है, इसलिए क्रोमोसोम नंबर हो जाएंगे 23 पेयर एक्सेप्ट वन सेल, और वो वन सेल होती है गैमेट्स। अगर हम अपनी बॉडी के अंदर बात करें गैमेट्स में, जैसा कि हम जानते हैं, अगर मैं डिस्कस करूं मेल गैमेट के बारे में, तो मेल, मेल गैमेट अगर ह्यूमन के अंदर है तो उसे हम बोलते हैं स्पर्म। तो स्पर्म की जो सेल होगी, यानी जो स्पर्म सेल होगी उसके अंदर क्रोमोसोम होंगे सिर्फ 23, नॉट इन पेयर्स, याद रखना इस बात को। ऐसे ही अगर मैं फीमेल गैमेट की बात करूं तो फीमेल गैमेट में होता है हमारे पास एग सेल, और इस एग सेल के अगर अंदर आप देखेंगे तो इसमें भी होंगे 23। लेकिन सपोज करो कि मैं बॉडी की कोई और सेल लेता हूं तो उसमें डेफिनेटली आपको क्या देखने को मिलेगा कि उसमें आपको 23 पेयर्स देखने को मिलेंगे, यानी कि टोटल 46। अब जब इन 46 को हम यहाँ लिखते हैं तो आपको याद रखना इन 46 में से इस सेट को हम ऐसे लिखते हैं 20, जैसे पेयर के रेस्पेक्ट में लिखे तो 22 प्लस में एक्स वाई इस तरीके से, या फिर आप इसे ऐसे लिख सकते हैं, ऐसे नहीं लिखिए, हाफ कर देता हूं, आप इसे ऐसे लिखिए 44 प्लस में एक्स एक्स, या फिर इसकी जगह हो सकता है एक्स वाई। तो ये जो 44 का सेट बनता है, अगर मैं 23 के रेस्पेक्ट में लिखूंगा तो कैसे लिखूंगा इसे, मैं 23 के रेस्पेक्ट में जब इसे लिखूंगा तो मैं इसे इस तरीके से लिखूंगा 22 प्लस में एक्स वाई, या फिर हो सकता है 22 प्लस में एक्स एक्स। अगर ये 22 प्लस में एक्स वाई आता है सेट देखने को मिलेगा, तो ये मिलेगा सिर्फ मेल में, और जब दोनों के दोनों जो ये हो एक्स हो तो ये देखने को मिलता है फीमेल में। यानी कि जो सेक्स है किसी भी बेबी का वो किस पर डिपेंड कर रहा है, वो इस एक्स वाई और एक्स एक्स पर डिपेंड कर रहा है, क्योंकि ये तो सेम है दोनों में बाईस बाईस। तो ये जो सेम होते हैं, जो सेम सेट होते हैं, इन्हें हम बोलते हैं ऑटोसोम्स, ऑटोसोम्स। और ये आपके अगर देखा जाए तो ये ऑलवेज 22 पेयर्स होंगी किस सेल में, एक डिप्लॉइड सेल में, और ये खाली 22 होंगे किस सेल में, एक हैप्लॉइड सेल में, जिसे मैंने भी ऊपर बताया था 2n से और एन से डिनोट करते हैं। और ये जो आपको सेट देखने को मिल रहा है जिस पर सेक्स, जिसके द्वारा सेक्स डिटर्मिनेशन होता है या सेक्स डिटरमाइंड होता है जिसके द्वारा, इन क्रोमोसोम को हम बोलते हैं सेक्स क्रोमोसोम, सेक्स क्रोमोसोम। और सेक्स इसके ऊपर डिपेंड होता है। इसके लिए आपको एक क्रॉस बना के दिखानी है यहाँ पर, तो वो क्रॉस आप कैसे बनाएंगे देखिए, इजी सी क्रॉस है। उसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे आप लिखेंगे पेरेंट, और यहाँ पेरेंट पे लिखेंगे एक साइड मेल, यानी आप फादर ले सकते हैं, और एक साइड होगी फीमेल, जहां पर आप मदर भी लिख सकते हैं, ठीक है, फादर और मदर। तो यहां से आएगा फादर के अंदर, मैंने कहा एक्स वाई होता है मेल के अंदर और एक्स एक्स होता है फीमेल के अंदर। अब इन दोनों को आपको यहां से निकालने हैं गैमेट। अब गैमेट जब आप निकालोगे तो इन दोनों को इस तरीके से आप रखोगे तो यहां से दो गैमेट मिलते हैं, एक मिलेगा एक्स का सेट और एक मिलेगा वाई। ऐसे यहां से दो गैमेट बनेंगे और यहां से एक्स और दूसरा भी एक्स। अब इन दोनों के बीच में आप क्रॉस कराइए सेम पैटर्न में, जैसे हमने क्रॉस में करी थी मोनोहाइब्रिड में, तो ये सेट बनेगा हमारा एक्स एक्स, इसको फिर करा दीजिए दूसरे से, तो ये भी बन गया हमारा एक्स एक्स। अब इसको कराइए पहले वाले से, तो ये हो जाएगा एक्स वाई, और इसको कराइए इससे, तो ये भी हो जाएगा एक्स वाई। इस तरीके से अगर आप देखें तो दो एक्स एक्स और दो वाई वाई, ये एक्स एक्स वाले हो जाएंगे फीमेल, यानी यहां से बेबी होगा फीमेल, और इस कंडीशन में बेबी बनेगा मेल। ओवरऑल आपको याद रखनी है परसेंटेज, समटाइम्स पूछते हैं कि परसेंटेज कितनी होगी, तो 50% will be female and 50% will be मेल। और अगर वो आपसे पूछे कि इनका रेशो क्या होगा, तो 50 से 50 को आप कर दो तो 50 से कम 50, 50 से कम 50, यानी रेशो हो जाएगा one ratio one. Clear? I hope ये आपको वीडियो समझ में आ गई होगी। ऐसे ही वीडियो के क्विक रिवीजन्स और rapid revision की सीरीज में लेके आऊँगा, जिसमें मैं सभी चैप्टर्स को 2013 में जितने भी आ रहे हैं उन सबको पढ़ाऊंगा और उन्हें आप पढ़ें, देखें, ध्यान दें। जो ना समझ में आए वो कमेंट में बताएं। अच्छा लगे तो लाइक करें। तब तक के लिए keep tracking, stay tuned. Thank you.